हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। और जैसा कि आप देख रहे हैं, हम अपने यूट्यूब चैनल पे जो है मैकेनिकल उसके लाइट ब्रांचेस को लेकर के, उनके सब्जेक्ट्स को लेकर के, गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशंस को लेकर के, on campus off campus placement को लेकर के काफ़ी सारे वीडियो लेक्चर्स आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारी वीडियोज़ को लाइक कर सकते हैं, अपने फ्रेंड सर्कल्स में शेयर कर सकते हैं। आज हम आपके सामने जो है मैकेनिकल के लिए जो है, जो मैकेनिकल के स्टूडेंट्स हैं आपका आपका साथ उसका जो सिविल जो स्टूडेंट्स हैं आपका, इलेक्ट्रिकल के जो स्टूडेंट्स हैं, पास आउट chemical engineering के और आपका इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल इंजीनियरिंग के जो पास आउट स्टूडेंट्स हैं, B.Tech जो बच्चे B.Tech हैं आपका, और साथ में जिन बच्चों ने M.Tech किया हुआ है या फिर आपका एमई किया हुआ है, तो उनके लिए आज की ये वीडियो है। तो आपका air product India limited company में जो है आपका वैकेंसी निकली हुई है आपका इंजीनियर और ट्रेनीज को लेकर के एज ए जीईटी और एज ए आपका PET post graduate engineering trainees को लेकर के। तो air product India limited actually में देखा जाए तो ये आपका एक Air product जो है आपका यूएस की MNC company है और इसकी मोर देन फिफ्टी कंट्रीज़ में जो है इनकी ये सब यूनिट्स हैं, इनके प्लांट्स हैं। तो इंडिया में भी जो है जो आपका Air products हैं इसके प्लांट हैं और उनमें जो वैकेंसी निकली हुई है, ये जो प्लांट है आपका पुणे और वडोदरा गुजरात में जो प्लांट है वहाँ के लिए वैकेंसीज आई हुई हैं आपका। और इसमें जो आपका पोस्ट निकली है वो आपका इंजीनियर ट्रेनीज की पोस्ट आपका या ट्रेनी इंजीनियर्स की पोस्ट आप कह सकते हैं। और इसमें जो बच्चे B.Tech पास आउट्स हैं उनके लिए वैकेंसी जो है निकली हुई है। तो उसमें जिन बच्चों ने आपका B.Tech किया हुआ है या फिर आपका एम एम ई किया हुआ है या फिर M.Tech किया हुआ है आपका मैकेनिकल में, सिविल में, इलेक्ट्रिकल में, केमिकल में या फिर आपका इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल इंजीनियरिंग में, तो ये वीडियो उन सभी बच्चों के लिए है। ओके, तो चलिए अब हम जो Air products है यूएस बेस्ड company है आपका, इसकी जो इंडिया में जो इसके प्लांट्स हैं आपका पुणे और वडोदरा गुजरात में, वहाँ के लिए जो आपका इंजीनियर ट्रेनिंग की वैकेंसी निकली है, तो इसके बारे में हम डिटेल में आगे देखते हैं कैसे इसमें अप्लाई करना है वो भी आपको बताया जाएगा, और क्या इसका जो है आपका रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, क्या रूल्स हैं, क्या सिलेक्शन क्राइटेरिया प्रोसेस है, उसके बारे में जो हम डिस्कस करेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो सबसे पहले आपको उसके लिए जो है जो company की जो वेबसाइट है उस पर जाना पड़ेगा। तो उसके लिए आप जो है आप Air products dot com पे जा सकते हैं, ठीक है ना, या फिर आप कर सकते हैं आपका Air products dot in, ठीक है ना। तो आप जाएंगे तो आप इसी साइट पर आ जाएंगे, ठीक है ना, Air products वाली साइट पे आप आ जाएंगे। और इसमें आपको क्या करना है, इसमें आप या तो आप स्लैश में डाल सकते हैं इस तरह से air products dot in oblique आप करियर कर सकते हैं, या फिर आप जब Air product dot com वाली साइट पे आप जाएंगे तो वहाँ पर ऊपर आपको काफ़ी सारे इनके टैब दिखाई देंगे जिसमें आपको करियर वाले ऑप्शन पे जाना होगा, ठीक है ना, करियर वाले ऑप्शन पे आपको जाना होगा, तो भी आपको दिखा देंगे इसमें हम।
तो उसमें आपको करियर वाले ऑप्शन पे जाना होगा। तो जब आप इस करियर वाले ऑप्शन पर जाएंगे तो आपको स्क्रॉल करके उसमें नीचे जाना है, ठीक है। जब आप स्क्रॉल करके उसमें नीचे जाएंगे तो उसमें आपको पूरा प्रोसेस दिया होगा, उन्होंने सब कुछ बताया होगा। आपको बिल्कुल नीचे तक जाना है डायरेक्ट, उसमें आपको सिलेक्शन प्रोसेस वगैरह सब बताया होगा इन्होंने, ठीक है ना। ये आपका आवर एप्लीकेशन प्रोसेस ये दिया हुआ है, आप कंपनी की साइट पर जाके अच्छे से आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर अप्लाई नाउ अप्लाई नाउ का आपको ऑप्शन मिलेगा, ठीक है ना। आपको अप्लाई नाउ का ऑप्शन मिलेगा, आपने इस पर जो है क्लिक करना है, ठीक है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप जो है अपना अप्लाई नाउ वाले ऑप्शन पर पहुंच जाएंगे, ठीक है। आप पहुंच गए। यहाँ पर आपने क्या करना है, टोटल जो इनके पास जो वैकेंसी है टोटल 883 अपॉर्चुनिटीज़ हैं ऑल ओवर इंडिया में, जहाँ भी इनके प्लांट्स हैं वहाँ पर टोटल जो है इतनी जो है अपॉर्चुनिटीज़ इनके पास हैं। अब इसमें आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर टाइप करना है इंडिया, ठीक है ना। आपको यहाँ पर इंडिया टाइप करना है तो इंडिया में जो इनकी वैकेंसीज हैं वो आपको मिल जाएंगी, ठीक है। इंडिया डाल के आपको जो है सर्च के ऑप्शन पे जो है क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे इसमें तो इंडिया में जो टोटल इनके पास जो है कितनी है, 109 वैकेंसीज इंडिया में है इनके पास। अब जो है आप इसको स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करके आपको मिल जाएंगी। जैसे प्रोजेक्ट मैनेजर की है वडोदरा में है, लेकिन हम इसमें क्या करेंगे, हम इसमें सीधे जाएंगे आपका जो इंजीनियर ट्रेनीज़ वाली जो वैकेंसी है उस पर जाएंगे। आप देख सकते हैं ये वैकेंसी जो है सात सत्ताईस मार्च को जो है आई है, जो इंजीनियर ट्रेनीज़ के लिए निकली हुई है। इस पर जो है हम आ, क्लिक करेंगे और जैसे इस पर हम क्लिक करेंगे तो हम जो है आ, जो इंजीनियर ट्रेनीज़ वाली जो वैकेंसी है उसकी जो डिस्क्रिप्शन है हम उस पर पहुंच जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर आप जो है इसके डिस्क्रिप्शन को डिटेल में आप पढ़ सकते हैं। देखिए आपको साफ दिया हुआ है, जॉब डिस्क्रिप्शन में दिया है, पोजीशन समरी दी है। We are looking for a graduate oblique post graduate engineer trainees to join our engineering team in Pune और वडोदरा। तो आपका जो ये वैकेंसी निकली आपका इंजीनियर ट्रेनीज की, ये आपका जो पोस्ट ग्रेजुएट और ग्रेजुएट जो इंजीनियर्स हैं, जब B.Tech बी जिन्होंने किया हुआ है या ठीक है ना, और जिन्होंने M.Tech किया हुआ है, एम ई किया हुआ है, तो उनके लिए है। और जो वैकेंसी है ये आपका पुणे और वडोदरा में जो उनका प्लांट है, गुजरात और पुणे में, वहाँ महाराष्ट्र में, तो वहाँ के लिए जो मतलब वैकेंसी है। पुणे आपका महाराष्ट्र में और वडोदरा आपका गुजरात में है, ठीक है ना। This role will play a pivotal role in a coordination of key internal and external stakeholders on projects as well as input to the successful delivery of those projects, ठीक है ना। तो यहाँ पर इन्होंने दिया है कि भाई आपका जो इसमें रोल रहने वाला है, इसमें जो है आपको प्रोजेक्ट पे काम करना होगा, ठीक है ना, और डिलीवरी आपको प्रोजेक्ट ऑन द टाइम करनी होगी, लुकिंग फॉर द कैंडिडेट, ठीक है। और इसके बाद जो आपका इसमें दिया है, इसमें looking for the candidate who have complete their graduation post graduation in engineering in the year not before 2022 in one of the below mention disciplines. तो 2022 से पहले वाले जो आपका B.Tech या M.Tech होल्डर्स है वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं। जिन कैंडिडेट्स ने, जिन स्टूडेंट्स ने 2022 में जो है अपना डिग्री पास आउट किया या फिर आपका मास्टर डिग्री पास आउट किया है तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और कौन कौन से डिसिप्लिन आपका civil इंजीनियरिंग है, mechanical engineering है, electrical engineering है, chemical engineering है और आपका इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल इंजीनियरिंग से जिन बच्चों ने अपना B.Tech या M.Tech पास आउट किया है 2002 में, वो बच्चे इसमें पास आउट कर सकते हैं। उससे पहले वाले जो हैं वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो candidate selected will go through a detail training program. जो कैंडिडेट्स में सेलेक्ट होंगे उनको जो इसमें एक क्लासरूम ट्रेनिंग होगी, ऑन द जॉब ट्रेनिंग होगी, मतलब जहाँ पर ट्रेनिंग प्रैक्टिकल होती है वहाँ पर ले जाया जाएगा, वहाँ ट्रेनिंग करवाई जाएगी। And after successful completing the training and probation period, the trainee engineer will work closely with the with and be uh, mentored by senior design engineers. We are seeking a self-motivated and versatile person who will fit into our team of talented professionals. और जब आपका जो है classroom training, on job training जब आपकी कंप्लीट हो जाएगी तो उसके बाद जो है आपको जो इनके मेंटर्स हैं उनके साथ जो है जो डिज़ाइन इंजीनियर होंगे उनके साथ मिलकर के जो उनको काम करने का मौका दिया जाएगा और जिससे कि वो जो है टीम में रह करके एक टैलेंटेड प्रोफेशनल की तरह जो है काम कर सके। अब इसमें की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो है आपका दी हुई है, supporting the delivery of engineering design and assessment in multiple discipline environment, ठीक है ना। तो ये सारी आपको रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ एंड ड्यूटीज़ दी हैं, ये आप देख लीजिएगा। ये सब पैरामीटर्स रहेंगे इसमें और आपका इंपॉर्टेंट एबिलिटीज़ एंड स्किल्स ये होनी चाहिए आपके पास। Have the willing to learn and develop strong mathematical and technical skills, excellent written and verbal communication skill, superb time management and professionalism, a growth mindset and open to constructive feedback, teamwork skill होनी चाहिए, establishing excellent network skill होनी चाहिए, operating in according accordance with the company health, safety, environment and quality standard, ठीक है। तो ये सारी जो है इसमें आपका इन्होंने जो है आपका इंपॉर्टेंट एबिलिटी स्किल बताई है। इसके साथ साथ जो है उसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर जो है अप्लाई टू जॉब का बटन आपको दिखाई देगा, आपने इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर साइन इन और पासवर्ड का ऑप्शन मिलेगा, लेकिन अगर आपने पहले कभी साइन इन नहीं किया है तो आपको नीचे आपको एक दिखाई दे रहा होगा do you don't have an account yet, ठीक है ना, क्योंकि आपका अकाउंट आपने पहले कभी क्रिएट नहीं किया है तो आपको जो है फिर इस वाले ऑप्शन पे जो आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। इस पर जब आप क्लिक करेंगे don't have an account yet इस पर जैसे आप क्लिक करोगे तो प्राइवेसी एंड पॉलिसी का ये खुलेगा इनका ऑप्शन। आपने ये प्राइवेसी एंड पॉलिसी बहुत ध्यान से पढ़नी है, पहले इसको पढ़ लेना है, ठीक है, अच्छे से इसको जब आप पढ़ लेंगे तो पढ़ने के बाद जो है फिर आप जो है इसको अच्छे से पढ़ लें। अगर आपको सब कुछ ओके लगता है तो उसके बाद फिर आपने एग्री का बटन दबाना है, ठीक है ना। जैसे आप एग्री के बटन पे आप क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपके सामने ये इंटरफेस खुल जाएगा। तो आपके सामने ये इंटरफेस खुलेगा तो आपने यहाँ पर what is the name of your first school, तो आपके फर्स्ट स्कूल का क्या नाम था तो वो आपने यहाँ फिल कर देना, उसको आपने कंटिन्यू कर देना है, ठीक है ना। जैसे आप कंटिन्यू करेंगे, कंटिन्यू करने के बाद आपके सामने जो है ये वाला इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पर फिर आपने अपनी ईमेल आईडी डालनी है और फिर यहाँ पर अपने अपने पासवर्ड डालना है, फिर अपने री एंटर करना है पासवर्ड, ठीक है ना। और री एंटर करने के बाद जो है इसको स्क्रॉल करके आप नीचे जाएंगे, करके आप नीचे जाएंगे तो उसके बाद आपको क्वेश्चन मिलेगा, फिर आपका what is the name of your first school, तो जो आपने शुरू में ऑप्शन मिला था जहाँ पर आपने जो आपने फर्स्ट नेम स्कूल का डाला था तो वो यहाँ पर आपने नाम डाल देना है और उसके बाद कंटिन्यू कर देना। जैसे आप कंटिन्यू करेंगे उसके बाद जो है आप जो है इसका जो फॉर्म है उसको वो आपके सामने खुल जाएगा। आ, जैसे आप इसको कंटिन्यू करेंगे, कंटिन्यू करने के बाद जो फिर आपको दोबारा से जो है इसको साइन इन करना होगा। तो वहाँ पर आपने अपनी ईमेल आईडी डालनी है, फिर दोबारा अपने अपना पासवर्ड डालना है जो पासवर्ड आपने जनरेट किया है, और जनरेट करने के बाद फिर आपने उस पर क्लिक कर देना है कंटिन्यू के ऑप्शन पे, एंड then आप पहुंच जाएंगे सीधा आप जो है उसकी फॉर्म पर, और आप जो सीधा उसके फॉर्म के ऊपर पहुंच जाएंगे और आपने जो है फॉर्म को जो है फिल कर देना है एंड then submit कर देना है। तो इस तरीके से जो आपको जो है फॉर्म भरना है। ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से जो है आपने फॉर्म भर देना है। तो इस तरीके से आप जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो मैंने आपको जो इसमें अप्लाई करने का प्रोसेस बता दिया है। तो ये वैकेंसी आपका निकली हुई है Air products company में। तो Air products company आपका actually US based MNC company है और इंडिया में जो इसके ये प्लांट है आपका वडोदरा और पुणे में जो इनका प्लांट है उसके लिए जो वैकेंसी निकली हुई है। तो जो बच्चे ग्रेजुएट हैं दो हज़ार बाईस से पहले के बच्चे अप्लाई नहीं कर सकते हैं, उसके दो टू थाउजेंड टू में जो बच्चों ने पास आउट किया है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो आपका जो B.Tech है उसमें आपका सिविल है, मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल है, आपका उसके साथ आपका इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल इंजीनियरिंग और आपका chemical engineering के जो स्टूडेंट्स हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Okay, thank you.